नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है, क्या इस जन्म से पहले हमारा अस्तित्व था और मृत्यु के बाद भी रहेगा? आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। आइए विषय की ओर चलते हैं। हम कौन हैं? इस प्रश्न पर जब विचार करते हैं तो इसका उत्तर हमें वेद और वैदिक साहित्य से ही मिलता है, जो ज्ञान से पूर्ण तर्क और युक्ति संगत सत्य है। उत्तर है कि हम मनुष्य शरीर में एक जीवात्मा के रूप में विद्यमान हैं। हमारा शरीर हमारी आत्मा का साधन है। जिस प्रकार किसी कार्य को करने के लिए उसके लिए उपयुक्त सामग्री और साधनों की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार हमारी आत्मा को अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए यह मनुष्य शरीर मिला है। शरीर केवल सुख और दुख भोगने का आधार ही नहीं है, अपितु यह साध्य ईश्वर की प्राप्ति के लिए है। इसे साधना के द्वारा प्राप्त और सिद्ध किया जाता है। हमारा साध्य ईश्वर को जानना, उसे प्राप्त करना, उसका साक्षात्कार करना, सत्कर्मों को करके जन्म और मरण के बंधनों से मुक्त होकर मोक्ष को प्राप्त करना है। मोक्ष दुख रहित आनंद से पूर्ण अवस्था का नाम है। मोक्ष में जीवात्मा को लेशमात्र भी दुख नहीं होता, वह आनंद से युक्त रहता है, सुखपूर्वक समय व्यतीत करता है। उसे वृद्धावस्था प्राप्त होने, किसी प्रकार का रोग, दुर्घटना, मृत्यु, पुनर्जन्म का दुख नहीं सताता। उसे नर्क और नीच प्राणी योनियों में जन्म लेने की चिंता भी नहीं सताती। मोक्ष अवस्था में जीव ज्ञान और बल से युक्त रहते हैं, जिससे वह दुखों से मुक्त और सुखों से आनंद से युक्त रहते हैं। परमात्मा व मोक्ष ही जीवात्मा के लिए साध्य है, जिन्हें जीवात्मा मनुष्य जन्म लेकर वेदाध्ययन और वेदा ज्ञान को प्राप्त कर वेद अनुकूल कर्मों को करके सिद्ध व प्राप्त करती है। शरीर ना हो और यदि वेद ज्ञान ऋषियों के ग्रंथ ना हो तो मनुष्य अपने जीवन के लक्ष्य को ना तो जान सकता है, ना ही प्राप्त कर सकता है। अतः जीवात्मा को मानव शरीर परमात्मा की अनुकंपा और दया के कारण ही मिला है, जो हमारे माता पिता के समान व उनसे कहीं अधिक हमारे हितों का ध्यान रखते हैं वह हमें सुख प्रदान करते हैं। इस कारण से मनुष्यों के लिए केवल सच्चिदानंद स्वरूप, निराकार, सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापक, अनादि, नित्य, दयालु एवं न्यायकारी परमात्मा ही उपासनीय, ध्यान, चिंतन व जानने योग्य है। जो मनुष्य इसके लिए प्रयत्न नहीं करता उसका जीवन व्यर्थ और निरर्थक बनकर रह जाता है। हम शरीर नहीं अपितु एक चेतन जीवात्मा है। इसका अनुभव प्रत्येक मनुष्य करता है। भाषा के प्रयोग की दृष्टि से भी आत्मा और शरीर पृथक पृथक सत्ताएं सिद्ध होती हैं। हम तो कहते हैं कि हमारा शरीर, मेरा हाथ, मेरा सिर, मेरी आँख आदि आदि हैं। मैं और मेरा में अंतर होता है। मैं मेरा नहीं होता। मेरा शरीर मुझ आत्मा का है, अतः आत्मा व शरीर पृथक है। इसीलिए हम शरीर के लिए वह आत्मा का प्रयोग न कर मेरा शरीर प्रयोग करते हैं। दूसरा प्रमाण है कि आत्मा एक चेतन सत्ता और पदार्थ है। हमारा शरीर और इसके सभी अंग जड़ और निर्जीव हैं। शरीर की मृत्यु हो जाने पर शरीर क्रिया रहित व चेतन अवस्था विहीन हो जाता है। शरीर को काटें या अग्नि में जलाएं उसको दुख नहीं होता, परंतु जीवित अवस्था में एक कांटा भी चुभे तो पीड़ा होती है, आंख से आंसू आते हैं। इससे आत्मा नाम की शरीर से पृथक सत्ता सिद्ध होती है, जो शरीर में रहते हुए सुख और दुख का अनुभव कराती है, जिससे शरीर से निकल जाने के पश्चात मृत्यु हो जाने पर सुख और दुख की अनुभूति होना बंद हो जाती है। अतः आत्मा को जानना प्रत्येक मनुष्य का कर्तव्य है। इसको जानकर ही हम अपने कर्तव्य के महत्व को समझ सकेंगे। ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिसका परिणाम दुख और संताप हो। वैदिक साहित्य में दुख के कारणों पर चर्चा की गई है। इस जन्म में हमें जो दुख मिलते हैं वह हमारे पूर्व जन्म के कर्म होते हैं, जिसका फल पिछले जन्म में भोग नहीं सके थे।
कारण था कि भोग से पूर्व ही वृद्धावस्था और मृत्यु आ गई। इस जन्म में दूसरे प्रकार के दुख का इस जन्म में क्रियाक्रमण कर्मों के कारण भी होते हैं। एक व्यक्ति स्वार्थ और लोभवश चोरी करता है, इसका दंड उसे न्याय व्यवस्था से मिलता है, उससे दुख होता है। इसी प्रकार के जीवात्मा और मनुष्य को अधिभौतिक, अधिदैविक, आध्यात्मिक दुख भी होते हैं, जो हमारे कर्मों पर आधारित न होकर देश काल और परिस्थितियों के आधार पर होते हैं। इन सब प्रकार के दुखों से बचने के लिए हमें वेद ज्ञान की प्राप्ति कर सत्कर्मों, ईश्वर उपासना, अग्निहोत्र, यज्ञ, इतर पितृयज्ञ, अतिथि यज्ञ, बलिवेश, देवेश यज्ञ करने के साथ परोपकार, दान आदि को करना होता है। इसके साथ ऐसा करने से हम भविष्य में कर्मों को होने के कारण दुखों से होने जो दुख होते हैं कर्मों के कारण उनसे बच जाते हैं। हमारी आत्मा अनादि, नित्य और अविनाशी, अमर तथा सनातन सत्ता है। वह सदा से है और सदा रहेगी। इसीलिए यह अनादिकाल से जन्म और मरण के बंधनों में फंसती रहती है। मनुष्य जन्म प्राप्त कर साधना करके मुक्त होकर मोक्षावधि प्राप्त होकर इसके बाद पुनः संसार में जन्म मरण के आवागमन करती रहती है। इस कर्म फल रहस्य को वेद, सत्यार्थ प्रकाश, उपनिषद, दर्शन आदि ग्रंथों को पढ़कर जाना जा सकता है। इन ग्रंथों का अध्ययन करने से हम संसार सहित ईश्वर और जीवात्मा के सत्य स्वरूप से परिचित हो सकते हैं तथा दुखों को दूर करने और भविष्य में अशुभ कर्मों और पाप कर्मों के कारण होने वाले दुखों से बच सकते हैं। हमारी आत्मा अनादि और नित्य है, इस कारण इसका अस्तित्व सदा से है और सदा रहेगा। आत्मा नाश रहित है। विज्ञान का नियम है कि अभाव से भाव और भाव से अभाव उत्पन्न नहीं होता। भाव पदार्थों में संसार में केवल तीन ही पदार्थ हैं। यह पदार्थ हैं ईश्वर, जीव और प्रकृति। इन तीन पदार्थों की कभी उत्पत्ति नहीं हुई है। यह सदा से हैं और सदा रहेंगे। परमात्मा जीवात्मा अपने स्वरूप में अविकारी पदार्थ हैं। ईश्वर व जीवात्मा में विकार होकर कोई नया पदार्थ कभी नहीं बनता। प्रकृति त्रिगुणात्मक है, इसमें सत्व, रजस, तमस गुण होते हैं। इस प्रकृति व गुणों में विषम अवस्था उत्पन्न होकर यह दृश्यमान जगत जिसे संसार कहते हैं बनता है। ईश्वर, जीव और प्रकृति की सत्ता स्वयंभू अर्थात अपने अस्तित्व से स्वयं है। यह तीनों पदार्थ किसी प्राकृतिक पदार्थ से नहीं बने हुए हैं। इन तीनों पदार्थ का कोई अन्य पदार्थ उपादान कारण नहीं है। यह तीनों मौलिक पदार्थ हैं। यह अनादि काल से अस्तित्व में है। इसी कारण से ईश्वर, जीवात्मा आदि इन सभी पदार्थ, तीनों पदार्थों का अनादिकाल से होना है। अतः हमारी आत्मा भी अनादिकाल से अस्तित्व में है, संसार में है। यह चेतन, अल्पज्ञ, एक देशी, ससीम, नित्य, अविनाशी, जन्म मरण के बंधनों में फंसी हुई, कर्म करने में स्वतंत्र, फल भोगने में परतंत्र सत्ता है। ईश्वर सर्वज्ञ और सर्व सत्य विद्याओं से युक्त सत्ता है। ईश्वर ही जीवों को सुख देने और उनके पूर्व जन्म के कर्मों का फल भुगतने के लिए संसार की रचना और पालन करते हैं। अनादिकाल से आरंभ सृष्टि की रचना, पालन और प्रलय का क्रम निरंतर चलता रहता है। सत्य को जानकर वेदों के अध्येता ऋषि मुनि विद्वान आदि लोभ में नहीं फंसते। दुखों की सर्वथा निवृत्ति के लिए ईश्वर उपासना, अग्निहोत्र यज्ञ, परोपकार एवं दान आदि सहित सत्योपदेश, वेद प्रचार आदि का कार्य करते हुए दुखों से मुक्त मोक्ष की प्राप्ति के उपाय करते हैं। हम सबको भी वेद में सुझाए गए पंच महायज्ञों का पालन करना है। इसी से हमारा त्राण व रक्षा होगी। इसकी अपेक्षा से हम मोह और लोभ को प्राप्त होंगे, जिनका परिणाम दुख व बार बार मृत्यु रूपी दुखों को प्राप्त होना होता है। इन वैदिक सिद्धांतों व मान्यताओं को हमें जानना चाहिए। यदि नहीं जानेंगे तो हम कभी भी दुख से नहीं बच सकते।
ईश्वर, जीवात्मा और प्रकृति अनादि, नित्य, अमर व अविनाशी सत्ताएं हैं। इस कारण इन तीनों पदार्थों का अस्तित्व अतीत में रहा है, भविष्य में सदा सदा के लिए रहने वाला है। ईश्वर जीवों के लिए भी अतीत व वर्तमान की सृष्टि बनाकर जीवों को जन्म देकर सुख कर्मों का फल देते हैं और आगे भी देते रहेंगे। आत्मा की आयु अनंत काल की है। इस सृष्टि से हमारा यह जन्म, मनुष्य जन्म तो मात्र सौ वर्षों में मिटा सिमटा हुआ है। इसका आयु काल प्राय नगण्य ही है। इस आयु में भी मनुष्य का अधिकांश समय बालावस्था, सोने और अन्य कार्यों में लग जाता है। शेष समय धन कमाने और सुख की सामग्री एकत्रित करने, बनवाने में लग जाता है। बहुत से लोग इसी बीच रोगग्रस्त होकर अल्पायु में ही मृत्यु की गोद में समा जाते हैं। अतः इस तुच्छ अवधि के दौरान जीवन काल में हमें अपने मोह लोभ पर विजय पानी चाहिए। इसके साथ ही हमें सत्यार्थ प्रकाश, वेद, वैदिक साहित्य का अध्ययन कर अपना ज्ञान बढ़ाना चाहिए। दुख निवारण के उपाय, ज्ञान प्राप्ति, सत्कर्मों को करके करने चाहिए। यही जीवन पद्धति श्रेष्ठ और उत्तम है। इससे इतर कोई भी जीवन शैली जो हमें सुखों की प्राप्ति के लिए केवल धनार्जन करने के लिए प्रेरित करती है, ईश्वर उपासना आदि की उपेक्षा करती है, सर्वांश में उत्तम व लाभप्रद नहीं होती। इन बातों व तथ्यों को हमें जानना और समझना चाहिए। इसी में हमारा हित है। इनकी अपेक्षा भविष्य में दुखद और निराशाजनक बना सकती है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम, योगेश्वर कृष्ण तथा वेदों वाले ऋषि दयानंद के उदाहरण, उनके जीवन चरित्रों को हमें अपने ध्यान और विचारों में स्थापित करना चाहिए। इनके जीवन से प्रेरणा लेनी चाहिए। ऐसा करके हमारा जीवन आत्मा के जन्म के उद्देश्य को पूरा करने में साधक और सार्थक होगा। यह सत्य एवं प्रमाणित है कि इस जन्म में से पूर्व भी हमारा अस्तित्व था। यदि ना होता तो हमारा जन्म क्यों होता? इस जन्म में मृत्यु होने पर भी हमारा अस्तित्व बना रहेगा। मृत्यु का होना आत्मा का अभाव और नाश नहीं है, अपितु यह पुनर्जन्म का आधार है। अतः इनको ध्यान में रखने ही अपने जीवन को जीना चाहिए। ओम। प्रस्तुत लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। वैदिक राष्ट्र लगातार आप लोगों के लिए वैदिक सिद्धांतों से जुड़े वीडियोस लाते रहता है। इसीलिए आप हमारा उत्साहवर्धन करें, हमारे चैनल को शेयर करें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद।